एपिसोड 51 की स्टार्टिंग होती है और मो कहता है, आंटी आप स्मार्ट हो, ब्यूटीफुल हो और दयालु भी, आप ग्रैंडमा की ज़मीन के लिए इतनी मेहनत कर रही हो। इस सुन के मी बहुत खुश हो जाती है और कहती है, फाइनली तुमने कह ही दिया। फिर मो कहता है, पर भले ही हमें यह ज़मीन मिल जाए, हमें ज़मीन क्या करेंगे, ये तो बेकार है। फिर मी कहती है, बच्चे तुम क्या जानते हो, एक बहुत बड़ा होटल यहाँ बनाया जाएगा। फिर मोटेंग कहता है, शियाओमी तुमने क्या कह दिया? फिर मी कहती है, अरे नहीं। और शन कहती है, अच्छा तो एक होटल बनेगा। फिर मी मो से कहती है, बदमाश कहीं के, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ये सब उगलवाने की। फिर मो उसे चिढ़ाता है और कहता है, बूढ़ी आंटी आप तो बेवकूफ हो। फिर मी उस पर हाथ उठाती है और कहती है, बदमाश कहीं के, मैं तुम्हारी जान ले लूंगी। फिर शैन उसका हाथ पकड़ लेती है और उसे दूर धकेलती है और कहती है, मेरे बेटे से दूर हट जाओ। फिर मोटेंग मी को पकड़ता है और कहता है, शैन मी का वो मतलब नहीं है जो उसने अभी भी कहा, हम तो सिर्फ इस जमीन को बचाना चाहते हैं। फिर मी कहती है, मोटेंग क्या तुमने देखा शैन मेरे साथ कैसा बिहेव कर रही है? फिर शैन कहती है, बस करो, अपनी बकवास बंद करो, अब समझ में आया तुम लोग इतने एफर्ट क्यों डाल रहे हो, तुम्हें ये जमीन इसलिए चाहिए ताकि तुम यहाँ पर एक होटल खड़ा कर सको। फिर मोटेंग कहता है, शैन मेरी बात तो सुनो। फिर शैन कहती है, सोचना भी मत कि तुम्हें ये जमीन मिलेगी, दादी से मिलने के बाद हम यहाँ से चले जाएंगे। फिर मी कहती है, मोटेंग अब हम क्या करेंगे? फिर मोटेंग कहता है, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, अपना मुंह बंद रखो, अब हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है, हमें फिर से शैन को मनाना होगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें फैंग दिखता है और वो मन में कहता है, तीन दिन हो गए हैं, शैन ने मुझे अभी तक कांटेक्ट नहीं किया है, क्या ये औरत सच में मुझे इग्नोर करने का प्लान कर रही है? इसके बाद लियांग वहां पर आता है और वो काफी डरा हुआ था। फिर वो कहता है, प्रेसिडेंट वो जमीन से संबंधित पेपर मैं ले आया हूँ। फिर फैंग कहता है, उन पेपर को यहाँ रख दो। फिर लियांग कहता है, हालांकि हमने उस प्रपोजल को बहुत पहले ही जमा कर दिया था, अगर हम इस बारे में जानेंगे नहीं तो काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। फिर फ्रैंक कहता है, उसे भूल जाओ, लियांग कार रेडी करो, मैं शैन को ढूंढने जा रहा हूँ। इसके बाद हमें न्यूज़पेपर कंपनी दिखती है और फैंग वहाँ आ जाता है। सारी लड़कियाँ फैंग को देख के मदहोश हो जाती है और फिर मैडम लिन कहती है, प्रेसिडेंट फैंग आपका यहाँ कैसे आना हुआ? अरे आपको तो चोट नहीं लगी है। फिर फैंग कहता है, क्या मुझे क्यों चोट लगेगी? फिर लिन कहती है, मैंने एक दिन आपको हॉस्पिटल में देखा था, आप खून से लथपथ थे, यहाँ तक कि मैंने शैन को भी कॉल किया और वो उस दिन आपको हॉस्पिटल में ढूंढने गई। फिर फ्रैंक कहता है, शैन हॉस्पिटल आई थी? फिर मैडम लिन कहती है, क्या आप और शैन हॉस्पिटल में नहीं मिले? फिर लियांग कहता है, प्रेसिडेंट शायद मैंने उस दिन मिस शैन को वहाँ देखा था और मुझे लगा कि शायद वो मेरी कोई गलतफहमी होगी। फिर फैंग मन में कहता है, उस दिन मैं अपनी बहन को हॉस्पिटल ले गया था क्योंकि उसकी डिलीवरी होने वाली थी, ज़रूर शैन ने कुछ गलत समझ लिया है। मैडम लिन शैन कहाँ है? फिर लिन कहती है, शैन ने एक दिन के लिए छुट्टी ली है और आज वो उसकी दादी को देखने गई है, अच्छा होगा कि आप उसे एक बार कॉल कर लो। फिर फैंग शैन को कॉल करता है पर नंबर बिजी आता है और वो मन में कहता है, अरे नहीं, अब क्या इस औरत ने मेरा नंबर को ब्लैक लिस्ट कर दिया है। फिर लियांग मन में कहता है, आपको मिस शैन को इस तरीके से ट्रीट नहीं करना चाहिए था, अब जो रिस्पॉन्स आपको मिल रहा है इसके जिम्मेदार आप खुद हो। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। comment में बताइए आपको ये एपिसोड कैसा लगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। अगला एपिसोड बहुत जल्द आएगा।